Digital arrest kya hota hai? दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से न्यूज़ और सोशल मीडिया में एक शब्द काफ़ी चर्चा का विषय बना हुआ है और वो शब्द है डिजिटल अरेस्ट। कुछ दिनों से देश के कई शहरों में डिजिटल अरेस्ट के मामले काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं, जिसके माध्यम से साइबर ठग आसानी से लोगों को अपना शिकार बना रहे हैं और लोगों से ऑनलाइन पैसे लूट रहे हैं। आइए जानते हैं क्या होता है डिजिटल अरेस्ट। डिजिटल अरेस्ट में किसी व्यक्ति को ऑनलाइन माध्यम से डराया या धमकाया जाता है कि वह किसी सरकारी एजेंसी के माध्यम से अरेस्ट हो गया है। उसे पेनल्टी या जुर्माना देने के लिए भी मजबूर किया जाता है। डिजिटल अरेस्ट एक ऐसा शब्द है जो कि पहले से कानून की किताबों में नहीं है, लेकिन आजकल ऑनलाइन माध्यम से होने वाले इस तरह के अपराध के बढ़ते हुए ग्राफ की वजह से इस शब्द का प्रयोग चलन में आया है। पिछले तीन से चार महीने में भारत में कई शहरों में लगभग एक हज़ार से ज़्यादा मामले सामने आए हैं। इसके अलावा कई ऐसे मामले भी होते हैं जो पुलिस तक नहीं पहुंच पाते या जिसकी रिपोर्ट पुलिस थाने में नहीं की जाती, और कई ऐसे मामले भी होते हैं जिसमें ठगी करने की कोशिश करने वाले सफल नहीं हो पाते। इस प्रकार डिजिटल अरेस्ट एक बहुत बड़ा क्राइम बनकर सामने आया है, जिसको लेकर शासन प्रशासन भी परेशान है। डिजिटल अरेस्ट करने वाले गिरोह का अभी तक खुलासा नहीं हुआ है। डिजिटल अरेस्ट के मामलों में लोगों को कैसे फंसाया जाता है, आइए जानते हैं। इसमें ठगी करने के लिए आमतौर पर चार से पाँच तरीके प्रयोग किए जाते हैं, जैसे किसी कोरियर का नाम लेकर कि उसमें आपके नाम से कोई गलत सामान आया है, जैसे एमडी या ड्रग आदि, जिसकी वजह से आपको डराया जाता है और पैसों की मांग की जाती है। या फिर आपके बैंक खाते में इस तरह के ट्रांजैक्शन दिखाए जाते हैं जो फाइनेंशियल फ्रॉड होते हैं, जैसे मनी लॉन्ड्रिंग या हवाला आदि। इस प्रकार एनडीपीएस या मनी लॉन्ड्रिंग का डर दिखाकर उन लोगों को फंसाया जाता है जो पढ़े लिखे और कानून की जानकारी रखते हैं। ऐसे लोगों को डराकर उनसे ऑनलाइन पैसे मांगे जाते हैं। अगर उनके खाते में पैसे नहीं हैं तो उनको लोन भी दिलवाया जाता है और इस तरह उनको दो से तीन दिन तक डिजिटल अरेस्ट रखा जाता है और लाखों रुपए की धोखाधड़ी की जाती है। इसे ही डिजिटल अरेस्ट कहा जाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हमने आपको बहुत ही आसान भाषा में डिजिटल अरेस्ट के बारे में समझाने का प्रयास किया है। अब आप समझ गए होंगे कि डिजिटल अरेस्ट क्या होता है। इस तरह की नई नई जानकारी के वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ। Thanks for watching Hindi video guru.